जय हिंद डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपके अपने चैनल studentwar में। गाइस, जैसा कि आप सभी साथियों को मालूम है कि यहाँ पे आप लोगों को एएनएम की शानदार तैयारी करवाई जाती है और बेस्ट प्रिपरेशन प्लेटफॉर्म है। तो गाइस, अभी तक जिन साथियों ने यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सिंपली चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे ताकि आप लोगों को समय समय पे सभी लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। अब गाइस, यहाँ पे हम लोगों ने आप लोगों के लिए यह जो वीडियो लाया है, यहाँ पे हम लोग देखेंगे सबसे पहले जो अभी पेपर हुए, ओके, अभी जो आपके पेपर हुए 2021 में, ओके, तीन दिन आपके पेपर चले हैं, 15, 16 और 17 फरवरी। तो ये जो तीनों दिन के पेपर है पूरे शिफ्ट वाइज, तो उन पेपर को आप लोगों के सामने यहाँ पे सॉल्व करवाया जा रहा है। देन बता दूं आप लोगों को, इसके बाद आप लोगों के लिए नया सिलेबस लाया जाएगा। अभी आप लोगों को ये पूरे पेपर शिफ्ट वाइज सॉल्व करवा देते हैं ताकि आप सभी साथियों को पूरे शिफ्ट के पेपर मिल जाए। तो डियर स्टूडेंट, वीडियो को पूरा पूरा देखना ना भूले क्योंकि आगे आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है और इससे आप लोगों को पता चलेगा और अनुभव होगा कि आगे एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ओके गाइस, यहाँ पे बात करेंगे हम लोग, जैसा कि आप सभी साथियों को मालूम है कि पीईबी का जो सिलेबस था वो कुछ और था और यहाँ पे काफ़ी चेंजेस देखने को मिले। जैसे यहाँ पे आप लोगों के क्वेश्चन जैसे इंडिया जीके से पूछा गया, देन आपका बता दूँ और कहाँ से पूछा गया, जैसे करंट अफेयर आपका इंक्लूड नहीं था सिलेबस में, फिर भी वहाँ के क्वेश्चन उठाए गए। तो इन सबको देखते हुए आपका जो नेक्स्ट सिलेबस है वो यहाँ पे हम लोग तैयार करने वाले हैं। इससे पहले सभी शिफ्ट के पेपर हम लोग यहाँ पे सॉल्यूशन करेंगे। चलिए बने रहिए वीडियो में, स्टार्ट करते वीडियो आज का। और हाँ, वीडियो पूरा वॉच जरूर कीजिएगा क्योंकि इसका बेनिफिट तभी मिलेगा आप लोगों को जब तक आप पूरा वीडियो नहीं देखोगे। स्टार्ट करते गाइस, जैसा कि फर्स्ट पार्ट आपका जनरल नॉलेज का था, तो जनरल नॉलेज में पहला क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे हम। पहला क्वेश्चन आपका पूछा गया था, ये जो हाँ ये जो आपका पेपर है ये आपका 15 फरवरी 2021 को हुआ था और ये आपका पहली शिफ्ट का पेपर है। ओके, तो पहली शिफ्ट का पेपर पहले हम सॉल्व करेंगे, देन उसके बाद सेकंड का, फिर 16 का, फिर 17 का, इस प्रकार पूरे शिफ्ट वाइज सॉल्व करेंगे। गाइस, पहला क्वेश्चन आपका है, मध्य प्रदेश में जन्मे असलम शेर खान भारत के एक प्रसिद्ध खालिस्तान खिलाड़ी है। तो बहुत ही अच्छा और शानदार क्वेश्चन है। यहाँ पे अगर मध्य प्रदेश का जीके आप लोगों ने शानदार तरीके से अगर तैयारी किया होता तो ये क्वेश्चन बिल्कुल आप लोग सही करते। और चलिए, यहाँ पे कैंडिडेट ने भी सही किया है, बहुत बढ़िया और शानदार प्रयास।
तो आपको क्वेश्चन में पूछा था Aslam Sher Khan is a famous player of India born in Madhya Pradesh. तो डियर स्टूडेंट आपको बता दूं, आपका जो असलम शेर खान है वो एक भारतीय हॉकी खिलाड़ी है। क्या है? भारतीय हॉकी खिलाड़ी है। देन आपको बता दूं इनका जन्म कहाँ हुआ था, तो असलम शेर खान का जन्म हुआ था आपका देखिए उन्नीस सौ तिरपन में। कहाँ कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरपन में भोपाल में हुआ था। ओके डियर स्टूडेंट, आपको क्वेश्चन पूछ सकता था कि असलम शेर खान कहाँ से संबंधित है, तो आप भोपाल करते। ओके, देन बता दूं यहाँ पे जो असलम शेर खान है उनका निवास स्थान, देखिए जन्म आपका भोपाल में हुआ इनका, लेकिन निवास स्थान इनका है बैतूल से। ओके, कहाँ से? बैतूल से। और ये बैतूल से सांसद भी रहे हैं, लोकसभा सांसद। कब? आ, देखिए आपका अठारह सौ उन्नीस सौ चौरासी से उनब्बे तक ये सांसद भी रहे हैं। ओके, बैतूल से, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। और ये एक हॉकी खिलाड़ी है और इन्होंने क्या काम किया था ऐसा जिसके लिए ये फेमस है, तो आपका जो विश्व कप हुआ था हॉकी का कुआलालंपुर में, वहाँ पे इन्होंने जो है भारत को स्वर्ण पदक दिलाने में मदद दिलाई थी। ओके, तो इस प्रकार आप लोगों को इसका उत्तर याद रख लेना है, असलम शेर खान हॉकी खिलाड़ी है। ओके, बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए तो डियर स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है सेकंड नंबर का, क्या पूछा था आप लोगों को, चलिए यहाँ पे इसे छोटा कर लेते हैं हम लोग। चलिए आपका क्वेश्चन देखते हैं। तो ये जो क्वेश्चन पूछा था आपका सेकंड करंट अफेयर का क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है जिन्होंने 3 जनवरी 2021 को पदभार ग्रहण किया है। तो डियर स्टूडेंट बहुत सारे स्टूडेंट थे जो कि करंट अफेयर नहीं देख के गए थे क्योंकि ये सिलेबस में इंक्लूड नहीं था, तो काफ़ी साथियों ने गलत भी किया होगा। तो बता दूं आपको इसका सही उत्तर आपका होगा माननीय न्यायमूर्ति मोहम्मद रफीक। ओके, तो इन्होंने 3 जनवरी 2021 को पदभार ग्रहण किया था वर्तमान मुख्य न्यायाधीश के रूप में। तो आप लोगों को ध्यान में रख लेना है। देन आपको यहाँ पे बता दूं आपका जो प्रथम मुख्य न्यायाधीश है आपके मध्य प्रदेश का वो मोहम्मद हिदायतुल्ला है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका क्या है गाइस, तो चलिए अगला क्वेश्चन आपका थर्ड नंबर का है और थर्ड नंबर का क्वेश्चन आपका है मध्य प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा शहर स्मार्ट सिटी मिशन का हिस्सा नहीं है। देखिए सेकंड क्वेश्चन आपका फिर से करंट अफेयर से ही उन्होंने उठाया है। Okay, which of the following cities of Madhya Pradesh is not a part of smart city mission. Okay, Madhya Pradesh का निम्नलिखित में से कौन सा शहर स्मार्ट सिटी मिशन का हिस्सा नहीं है। तो डियर स्टूडेंट जब नेक्स्ट टाइम प्रिपरेशन करें तो एक बिल्कुल कहना चाहिए तो बड़ी रणनीति के साथ, और बिल्कुल हम लोग सभी टॉपिक क्लियर करेंगे, करंट अफेयर से लेके इंडिया जीके तक सभी यहाँ पे इस यानी स्मार्ट स्टडी करेंगे। ओके, नेक्स्ट टाइम देखिए तो मध्य प्रदेश के जो शहर है स्मार्ट सिटी में नहीं शामिल है वो कौन सा शहर है? तो देखिए यहाँ पे सतना, जबलपुर और सागर, ये तीनों आपकी स्मार्ट सिटी में शामिल है, जबकि गुना आपका स्मार्ट सिटी में शामिल नहीं है। चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है? चलिए बहुत ही प्यारा सा और शानदार क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में सर्वाधिक सोयाबीन का उत्पादन किया जाता है? मध्य प्रदेश के सर्वाधिक किस क्षेत्र में सोयाबीन का उत्पादन किया जाता है? नर्मदा घाटी, देवास, बघेलखंड, मालवा। तो डियर स्टूडेंट यहाँ पे इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा मालवा। ओके, क्या हो जाएगा? मालवा। मालवा में सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादन किया जाता है, ये भी ध्यान रखें। मालवा यानी आपके मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश कहा जाता है। ओके, देन बता दूं यहाँ पे आपका जो आ, सबसे बड़ा सोयाबीन कारखाना है, ओके, वो आपका कहाँ है? और सोयाबीन संयंत्र, ओके, तो ये आपका उज्जैन में है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। देन यहाँ पे आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि आपका जो सोयाबीन है वो मालवा में सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है, लेकिन मालवा में कहाँ पे किया जाता है, तो ये आप लोग कमेंट जरूर करें। चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए गाइस, अभी आप लोगों को पेपर सॉल्यूशन करवा रहे, जब हम लोग यहाँ पे प्रिपरेशन करवाएंगे नए सिलेबस के अनुसार, तब आप लोगों को पूरे एक एक क्वेश्चन डिटेल वाइज करवाया जाएगा। ओके, चलिए यहाँ पे पहले पूरे पेपर आप लोगों के सामने प्रोवाइड कर देते हैं कि किस प्रकार अलग-अलग शिफ्टों में क्वेश्चन पूछा गया था। दसवीं शताब्दी ईसा पूर्व में लिखी गई वाम कसिनी खालिस्तान पर एक टिप्पणी है। दसवीं शताब्दी ईसा पूर्व में लिखी गई वाम कसिनी खालिस्तान पर एक टिप्पणी है, तो ये आपकी है महावंशा पर टिप्पणी है। ओके, ये आप लोगों को ध्यान में रख लेना है। और ये देखिए, ये आपका हिस्ट्री से क्वेश्चन उठा लिया, ये आपका एमपी की हिस्ट्री का क्वेश्चन है। ओके, बढ़ते हैं आगे, और आगे आपका अगला क्वेश्चन है गाइस यहाँ पे सिक्स नंबर का, भाई महावीर खालिस्तान तक मध्य प्रदेश राज्य के राज्यपाल के रूप में कार्यरत रहे। बहुत बढ़िया, और काफ़ी यहाँ पे अच्छे यानी जीके डीपली यहाँ पे पूछने की उन्होंने प्रयास किया है। तो नेक्स्ट टाइम इसी तरह की प्रिपरेशन करेंगे पूरी डीपली। ओके, तो यहाँ पे जो भाई महावीर थे वो आपके उन्नीस सौ अंठानवे से 2003 तक राज्यपाल रहे थे। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन आपका है गाइस यहाँ पे, चलिए अगला सेवन नंबर का क्वेश्चन आपका है, दिसंबर 2020 में घोषित पंडित दीनदयाल उपाध्याय दूरसंचार कौशल उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित करने के लिए सर्वप्रथम किसे चुना गया? तो यहाँ पे आपका सर्वप्रथम किसे चुना गया? तो श्रीनिवास कर्णम को चुना गया। ओके, देन आगे बढ़ते देखिए ये आपका देखिए ये और एक क्वेश्चन करंट अफेयर का, तो करंट अफेयर के काफ़ी यहाँ पे पार्ट देखने को मिल रहे हैं और इम्पोर्टेंट हो जाता है आगे जब भी तैयारी करें करंट अफेयर आपका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। वर्ष अठारह सौ तिरानवे में स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित विश्व खालिस्तान सम्मेलन में एक भाषण दिया था। तो आप लोगों को बता दूं वर्ष अठारह सौ तिरानवे में स्वामी विवेकानंद ने शिकागो, यानी शिकागो कहाँ, ये आपके अमेरिका में है और अमेरिका में विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था, उसमें आपके भाषण दिया था स्वामी विवेकानंद ने। क्या कहा था, शुरुआत किया था कि मेरे अमेरिका के भाई और बहनों से शुरुआत किया था अपना भाषण। ओके, तो यहाँ पे आप लोगों का क्या आ जाएगा, धर्म। ओके, विश्व धर्म सम्मेलन में भाषण दिया था उन्होंने। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका गाइस यहाँ पे, चलिए इंदिरा सागर परियोजना का मुख्य बांध मध्य प्रदेश के खालिस्तान जिले में है। तो ये क्वेश्चन तो आप लोगों को करवाया गया था और ये गलत नहीं होना था आप लोगों से, आपको ध्यान रहे इंदिरा सागर परियोजना का मुख्य बांध आपके खंडवा जिले में है और ध्यान रहे आपका इंदिरा सागर परियोजना नर्मदा नदी से संबंधित है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है दसवें नंबर का क्वेश्चन और क्वेश्चन आपका है खालिस्तान स्थित हनुमान धारा मंदिर को वह स्थल माना जाता है जहां भगवान हनुमान ने अपनी पूंछ से लंका में आग लगाने के बाद विश्राम किया था जाता है किया था। ओके, तो ये आप लोगों का इसका सही उत्तर हो जाएगा चित्रकूट। चित्रकूट में स्थित हनुमान धारा मंदिर को वह स्थल माना जाता है जहां भगवान हनुमान ने अपनी पूंछ से लंका में आग लगाने के बाद विश्राम किया था। और चित्रकूट आपका कहाँ है, तो सतना डिस्ट्रिक्ट में है। ओके, बढ़ेंगे आगे। आगे आपका अगला क्वेश्चन है इलेवन नंबर का क्वेश्चन। इलेवन नंबर का क्वेश्चन आपका है निम्नलिखित में से कौन सा जलप्रपात इंदौर में स्थित है? धुआंधार, तींचा, केवटी, राणे। तो यहाँ पे सबसे पहले केवटी आपका रीवा में स्थित है। ओके, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। ओके, देन आपका धुआंधार, धुआंधार आपका कहाँ है, तो वो आपका अमरकंटक, ओके जबलपुर में है। सॉरी, ओके, आपका जो धुआंधार जलप्रपात है वो आपका कहाँ है, तो ये आपका अमरकंटक में है। देन बात करेंगे आपका जो इंदौर में स्थित जलप्रपात है वो कहाँ पे है, तो ये आपका तीनचा है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है गाइस, ऐसा माना जाता है कि भगवान कृष्ण ने अपनी स्कूली शिक्षा उज्जैन स्थित खालिस्तान के आश्रम से की थी। तो ये आपका बता दूं सबसे पहले कि आपके जो भगवान कृष्ण थे उनका गुरु सांदीपनि था और आपके जो सांदीपनि है वो उज्जैन में स्थित थे। ओके, यानी सांदीपनि आश्रम आपका उज्जैन में स्थित था। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। गाइस अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है, भारत के किसी भी राज्य का राज्यपाल बनने हेतु न्यूनतम आयु कितनी है? तो ये यहाँ पे इंडिया जीके और आपका कहना चाहिए तो संविधान के पार्ट से क्वेश्चन उठा लिया था पॉलिटी के। जैसा कि हम लोगों ने पहले बताया भी था कि संविधान से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। और बता दूं आपको, भारत के किसी भी राज्य का राज्यपाल बनने हेतु 35 वर्ष की न्यूनतम आयु यहाँ पे होती है, वह भारत का नागरिक होना चाहिए। बढ़ेंगे आगे। आगे आपका अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, बहिष्कृत हितकारिणी सभा को खालिस्तान द्वारा स्थापित किया गया था। बहिष्कृत हितकारिणी सभा को खालिस्तान द्वारा स्थापित किया गया था। तो ये आपके थे संविधान के निर्माता, संविधान के पिता बी आर अंबेडकर के द्वारा, बाबा साहेब अंबेडकर के द्वारा हितकारिणी सभा को स्थापित किया गया था। और बाबा साहेब अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? तो डियर स्टूडेंट यहाँ पे आप लोगों को ध्यान में रखना है, महू, ओके, इंदौर के महू में हुआ था, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपका है, मध्य प्रदेश में वैनगंगा नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, वैनगंगा नदी गोदावरी की सहायक नदी है। ओके, और जो आपकी वैनगंगा नदी है वो आपके सिवनी डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। ओके, कौन से सिवनी डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। बढ़ेंगे आगे। आगे डियर स्टूडेंट आपका जो क्वेश्चन है बहुत ही प्यारा सा और शानदार क्वेश्चन, भारत रत्न पाने वाली मध्य प्रदेश की पहली महिला कौन थी? बहुत ही प्यारा सा और शानदार क्वेश्चन। ओके, तो आप लोगों को ध्यान में रखना है, यहाँ पे लता मंगेशकर जी को भारत रत्न दिया गया था, वह मध्य प्रदेश की पहली महिला थी और लता मंगेशकर आपके संबंधित है इंदौर मध्य प्रदेश से। ओके डियर स्टूडेंट, यहाँ पे ध्यान में रख लेना है। और इन्हें जो भारत रत्न प्राप्त हुआ था वो 2001 को प्राप्त हुआ था। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन आपका है, नर्मदा क्षिप्रा सिंहस्थ लोक परियोजना सफलतापूर्वक वर्ष खालिस्तान में शुरू हुई थी। तो ये आपका है 2014। ओके, नर्मदा क्षिप्रा सिंहस्थ लिंक परियोजना 2014 में सफलतापूर्वक शुरू की गई थी। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है इस यहाँ पे, मध्य प्रदेश में ऊर्जा विभाग का मुख्य कार्यालय कहाँ है? तो where is the head office of the energy department in Madhya Pradesh? तो ये आपका है भोपाल में। और आप लोगों को ध्यान में रखना है ऊर्जा राजधानी किसे कहा जाता है मध्य प्रदेश की, तो ये आपकी सिंगरौली को कहा जाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है गाइस यहाँ पे 1956 में मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने कार्य किया था? देखिए क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया और माननीय हिदायतुल्ला, एम हिदायतुल्ला पहले मुख्य न्यायाधीश थे। ओके, आपके मध्य प्रदेश के। देन आगे बढ़ते हैं गाइस, तो आगे आपका क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को भारत के बाईसवें टाइगर रिजर्व के रूप में किस वर्ष शामिल किया गया था? तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को उन्नीस सौ चौरानवे में बाईसवें टाइगर रिजर्व के रूप में शामिल किया गया था। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, किस स्थान को मध्य प्रदेश का डेट्राइट कहा जाता है? तो डियर स्टूडेंट देखिए ये सिंपल क्वेश्चन था और आप लोगों के साथ चर्चा भी किया गया था और इसका आंसर आप लोगों को ध्यान में रखना है, पीतमपुर को भारत आई मीन मध्य प्रदेश का डेट्राइट कहा जाता है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, मध्य प्रदेश निवेश संवर्धन अधिनियम को वर्ष खालिस्तान में पारित किया गया था। तो ये आपका है 2008। मध्य प्रदेश निवेश संवर्धन अधिनियम को वर्ष 2008 में पारित किया गया था। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, सत्यमेव जयते उक्ति का मूल स्रोत निम्नलिखित में से क्या है? तो ये जो आपका है सत्यमेव जयते, उसे आपके मुंडक उपनिषद से लिया गया है। ओके, ये आप लोगों को ध्यान में रख लेना है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, शिवराज सिंह चौहान ने वर्ष खालिस्तान में पहली बार मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। तो आपको ध्यान रहे जो शिवराज सिंह चौहान जी है वो आपके बुदली, बुदली से संबंधित है। ओके, और ये आपका बता दूं इन्होंने सबसे पहले शपथ आपकी ली थी 29 नवंबर 2005 को शपथ ली थी। ओके, और यहाँ पे इम्पोर्टेंट अब तक इन्होंने कुल 4 बार शपथ ले चुकी है। अभी वर्तमान में 19वें मुख्यमंत्री है आपके मध्य प्रदेश के, तो बीजेपी से संबंधित है और 2005 में इन्होंने पहली बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। देन बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, मध्य प्रदेश की खालिस्तान ने पैंतीसवीं राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2019 में लड़कियों की 2000 मीटर रन में एक नया रिकॉर्ड बनाया है। तो देखिए ये भी आपका करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछा गया था, 2019 का करंट अफेयर यहाँ पे पूछा गया था। और ये बुशरा खान गौरी थी जिन्होंने पैंतीसवीं राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2019 में लड़कियों की 2000 मीटर रन में एक नया रिकॉर्ड बनाया था। देन आगे बढ़ते हैं तो आगे आपका क्वेश्चन है, खालिस्तान अमेरिका के केटालिना चैनल को पार करने वाले मध्य प्रदेश के प्रथम एशियाई पैरा तैराक बन गए हैं। ये भी करंट अफेयर से, तो करंट अफेयर से काफ़ी क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। सत्येंद्र सिंह लोहिया, ओके सत्येंद्र सिंह लोहिया है जो कि अमेरिका के कैटालिना चैनल को पार करने वाले मध्य प्रदेश के प्रथम एशियाई पैरा तैराक बन गए हैं। बढ़ेंगे आगे, तो आगे आपका क्वेश्चन गाइस यहाँ पे दिसंबर 2020 में भारत भर में अंतिम मील पर डिजिटल वित्तीय समावेश प्रदान करने के प्रयास में डाक विभाग के साथ भारतीय डाक भुगतान बैंक द्वारा शुरू किए गए एप्लीकेशन का नाम क्या है? तो ये आपका है डाक पे। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है मंगरू गानू उइके एक सामाजिक कार्यकर्ता है। मंगरू गानू एक सामाजिक कार्यकर्ता है जिन्होंने अनाथालय और कई प्राथमिक स्कूलों की स्थापना की। वह मध्य प्रदेश के किस निर्वाचन क्षेत्र से पांचवी लोकसभा के लिए चुने गए थे? तो ये आपका मंडला निर्वाचन क्षेत्र है जहां से चुने गए थे ये पांचवी लोकसभा के लिए। कौन? मंगरू गानू उइके, जो कि एक सामाजिक कार्यकर्ता है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है 29, मध्य प्रदेश की मध्य प्रदेश के किस पूर्व भारतीय क्रिकेट कप्तान ने 1986 में अर्जुन पुरस्कार जीता था? तो ये आपकी संध्या अग्रवाल थी जिन्होंने भारतीय क्रिकेट कप्तान ने ओके 1986 में अर्जुन पुरस्कार जीता था। एक महिला क्रिकेटर थी और 1986 में इन्होंने अर्जुन पुरस्कार जीता था। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे in pursuit of justice an autobiography पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book in pursuit of justice an autobiography? तो इनके लेखक कौन है? तो ये है आपके जस्टिस राजेंद्र सच्चर। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे मध्य प्रदेश के एक प्रसिद्ध खेल व्यक्तित्व मोहम्मद समीर दाद का संबंध किस खेल से है? तो ये आपके हॉकी खेल से संबंधित है मोहम्मद समीर दाद।
बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश है जिसे 100% जैविक घोषित किया गया है? तो ये आपका लक्षद्वीप है जिसे 100% जैविक घोषित किया गया है। और पहला जैविक राज्य बोले तो सिक्किम है आपका। ओके, यहाँ पे यानी बिना फर्टिलाइजर यूज़ किए यहाँ पे जैविक खाद यूज़ किया जाता है सिक्किम में, इसलिए ये प्रथम जैविक राज्य है। और आपका जैविक केंद्र शासित प्रदेश पूछा है यहाँ पे, तो ये लक्षद्वीप है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, ऐतिहासिक शहर बुरहानपुर किस नदी पर स्थित है? तो ये आपका ताप्ती नदी पर स्थित है और ताप्ती नदी जो है वो आपकी बैतूल के मुल्ताई से निकलती है और नर्मदा नदी के समांतर बहती है। ये आप लोगों को बताया गया था। देन यहाँ पे डियर स्टूडेंट आपको पता है कि नर्मदा सबसे लंबी नदी है। ओके, और 1350 मीटर इसकी मध्य प्रदेश में लंबाई है, सॉरी टोटल लंबाई 1350 मीटर है और मध्य प्रदेश में 1077 किलोमीटर है। ओके, बढ़ेंगे आगे। आगे आपका है, चलिए, भारत की सबसे बड़ी खुली कास्ट तांबे की खान कौन सी है? तो यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी कंफ्यूजन हुआ होगा। देन बता दूं यहाँ पे, तो ये आपकी कहाँ पे है? ये मलाजखंड में स्थित है और मलाजखंड कहाँ है? तो बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में है। ओके डियर स्टूडेंट, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। और अगला क्वेश्चन आपका क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपका है, देखिए और फिर से करंट अफेयर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे F I C C I India sport award 2020 के वार्षिक महिला पैरा एथलीट पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये आपकी सिमरन शर्मा है। ओके, बढ़ेंगे आगे। तो आगे आप लोगों का देखिए, मध्य प्रदेश के किस प्रमुख व्यक्ति ने बचपन बचाओ आंदोलन की स्थापना की थी और चर्चा किया था हम लोगों ने आपके साथ कि जो कैलाश सत्यार्थी है। ओके, कौन? कैलाश सत्यार्थी। उन्होंने 1980 में बचपन बचाओ आंदोलन की स्थापना की थी। देन कैलाश सत्यार्थी जी को 2014 में सचिन तेंदुलकर के साथ भारत रत्न भी नवाजा गया था। देखिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए अगला क्वेश्चन आपका है, कोविड नाइन्टीन काल के दौरान औपचारिक क्षेत्र में रोजगार को बढ़ावा देने और रोजगार के नए अवसरों के सृजन को प्रोत्साहित करने के लिए आत्मनिर्भर भारत पैकेज 3.0 के तहत केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमा-, अनुमोदित योजना का नाम क्या है? तो ये आपका है आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, कैलाश नाथ काटजू वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में मध्य प्रदेश के खालिस्तान मुख्यमंत्री बने थे। तो ये आपके तीसरे मुख्यमंत्री बने थे। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, बाल निकेतन संघ मध्य प्रदेश राज्य का पहला मॉन्टेसरी स्कूल था जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में विनायक सीताराम तात्या सरवटे और उनकी बेटी खालिस्तान द्वारा किया गया था। तो यहाँ पे इसका सही उत्तर आपको बता दूं, उनकी बेटी का नाम था शालिनी ताई मोघे। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है फोर्टी नंबर का, उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश के पहले पुलिस महानिरीक्षक कौन बने? तो ये आपके है बीजी घाटे। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है उज्जैन में पहले कालिदास समारोह का आयोजन खालिस्तान द्वारा किया गया था। तो ये आपके पंडित सूर्य नारायण व्यास के द्वारा किया गया था। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है डुबरी वन्य, ये आपका डुबरी वन्य जीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये आपके सीधी जिले में स्थित है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपको पूछा था उमा भारती वर्ष खालिस्तान में मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी। तो ये आपकी कब बनी थी? तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान में रखना है दो हज़ार तीन में। ओके, दो हज़ार तीन में यहाँ पे मुख्यमंत्री बनी थी मध्य प्रदेश की। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है गाइस यहाँ पे, चलिए, Bangkok 2018 Asia cup stage one में स्वर्ण पदक जीतने वाली मध्य प्रदेश की मुस्कान किरार किस खेल से संबंधित है? तो ये आपकी तीरंदाजी से संबंधित है। देखिए दो हज़ार अठारह का भी यहाँ पे करंट अफेयर पूछा गया है। देन बढ़ते हैं गाइस, तो अगला आपका क्वेश्चन है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये आपके डी वी रेंगे थे। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है दिसंबर दो हज़ार बीस में प्रतिष्ठित टाइम मैगजीन द्वारा निम्नलिखित में से किसे किड ऑफ द ईयर के रूप में नामित किया गया? तो ये आपकी है गीतांजलि राव को किड ऑफ द ईयर के रूप में नामित किया गया। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है मालवा क्षेत्र में किस प्रकार की जलवायु है? तो ये आपकी कैसी जलवायु? मानसून का प्रकार। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है विक्रोमोवर्सियम एक नाटक है जो खालिस्तान द्वारा लिखा गया, तो ये आपका कालिदास के द्वारा लिखा गया। ओके, कालिदास को भारत का शेक्सपियर भी कहा जाता है। देन अगला आपका है चिल्का झील चिलिका झील या चिल्का झील भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो ये आपके ओडिशा राज्य में स्थित है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन ग्लोबल टीचर प्राइज 2020 के कार्य के प्राप्त करता है? निम्नलिखित में से कौन ग्लोबल टीचर प्राइज 2020 के प्राप्त करता है? तो ये आपके है रंजीत सिंह दिसाले। ओके, तो ये थे जीके के 50 क्वेश्चन। अब आगे देखेंगे हम लोग साइंस के ओके 100 क्वेश्चन। चलिए गाइस यहाँ पे स्टार्ट करेंगे हम लोग साइंस के क्वेश्चन। जैसे कि यहाँ पे साइंस का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। चलिए तो पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है साइंस का, मानव आंख में डार्क अनुकूलन के लिए आवश्यक विटामिन के एक समृद्ध आहार स्रोत का नाम बताएं। क्वेश्चन आपका देखिए ध्यानपूर्वक सुनिए कि मानव आंख में डार्क अनुकूलन के लिए आवश्यक विटामिन के एक समृद्ध आहार स्रोत का नाम बताएं। तो डियर स्टूडेंट यहाँ पे आप लोगों के लिए सीधी सीधी बात है, जैसे कि आप लोगों को बताया था कि जो विटामिन ए है, ओके विटामिन ए, इसका नाम रासायनिक आपका क्या होता है गाइस? तो ये रेटिनॉल रासायनिक नाम होता है। और विटामिन ए से संबंध एक रोग संबंधित होता है जो रतौंधी होता है और ये आपका आँख से संबंधित होता है। एक रोग होता है जीरोप्थोलेमिया। तो यहाँ पे विटामिन जो ए है उसका अच्छा स्रोत क्या है? तो आप लोगों को बताया था मैंने यहाँ पे, जैसे आपके हो गया हरे हरी सब्जियाँ, ओके हरी हरी सब्जियाँ, फल, ओके जैसे फल में आम हो गया, आम सबसे अच्छा स्रोत है विटामिन ए का। तो आपका यहाँ पे उत्तर हो जाता है गाइस हरी पत, हरी सब्जियाँ, ओके पत्तेदार हरी सब्जियाँ। तो आप लोगों को इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे तो कंफ्यूज नहीं होना है। मानव आंख में डार्क अनुकूलन के लिए आवश्यक विटामिन के एक समृद्ध आहार स्रोत का नाम पत्तेदार हरी सब्जियां होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा अंग खुद को पुनः उत्पन्न कर सकता है? देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन की भी चर्चा हुई थी और आप लोगों को करवाया गया था और बिल्कुल यहाँ पे उत्तर सही किया गया यकृत के द्वारा। ओके, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? यकृत एक ऐसा अंग है जो जैसे ही टूट फूट होती है, ओके, किसी भी प्रकार की, तो वो मरम्मत खुद कर सकता है, अपनी पुनः उत्पादित हो सकता है। ओके, ऐसा अंग है आपका यकृत। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं गाइस। तो अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा कितने दिनों में पृथ्वी का चक्कर लगाता है? तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान में रखना है, आपका जो चंद्रमा है वो पृथ्वी के चक्कर सत्ताईस दिनों में लगाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, निम्नलिखित में से किसका वजन सबसे अधिक होगा? जल के पाँच मोल्स का, कार्बन डाइऑक्साइड के पाँच मोल्स का, एमजी के तीन मोल्स का या कैल्शियम के चार मोल्स का। तो आपको बता दूं यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड के पाँच मोल्स का सबसे अधिक वजन होगा, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड एक ठोस यौगिक है। कैसा? ठोस यौगिक है और ये सबसे भारी यौगिक है, आप लोगों को ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे यहाँ पे देखिए, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ के नाम से भी जाना जाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, कनिका या प्यूपल का आकार किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो आपकी जो कनिका होती है या प्यूपल जिसको आप पुतली कहते हो, उसका जो आकार नियंत्रित होता है और रंगों का नियंत्रण होता है वो आपका आइरिस परितारिका के कारण होता है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, आपका जो वस्तु की इमेज बनती है आपके आंखों पर वो आपके रेटिना पर बनती है। ओके, बढ़ेंगे। हाँ, यहाँ पे एक और बात यहाँ पे आप लोगों को बताया था मैंने, जो कॉर्निया है वो आपका नेत्रदान के समय दिया जाता है। नेत्रदान के समय कौन सा भाग दिया जाता है आपका? तो वो आपका कॉर्निया है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, एक परिपथ में विद्युत धारा जीरो वन सेकेंड में पाँच एम्पियर से जीरो एम्पियर तक गिरती है। यदि 200 वोल्ट का औसत ईएमएफ प्रेरित होता है तो परि, परिपथ के स्वप्रेरण का अनुमान खालिस्तान होता है। तो डियर स्टूडेंट यहाँ इसका उत्तर होगा चार हेनरी। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है दो सौ अंठानवे के पर सो यहाँ पे सोडियम सल्फाइड विलयन का पीएच मान पूछा है। दो सौ अंठानवे के पर सोडियम सल्फाइड का विलयन का पीएच मान कितना होगा? तो ये आपका कितना होगा? सात होगा। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, हाँ आ, इन सभी को डिटेल वाइज करवाया जाएगा आप लोगों को। आज सिर्फ आप लोगों को ये क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे गए थे और कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, पूरे पेपर यहाँ पे शिफ्ट वाइज बताया जा रहा है। निम्नलिखित में से किसकी इकाइयाँ समान होती है? संवेग और आवेग की समान होती है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है पौधों में कौन सा विभाजन सबसे सरल जीव है? तो ये आपका है थैलोफाइटा। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, कथन जो उपयोग और अनुपयोग के सिद्धांत को सबसे अच्छी तरह से वर्णित करता है, और यह कथन आपका कौन सा है? बड़े पैमाने पर उपयोग किए जाने वाले शरीर के हिस्से मजबूत और बड़े हो जाते हैं और जिनका उपयोग शोष या बिगड़ने के लिए नहीं किया जाता। नेक्स्ट यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, A L two S O four three लवण में एल्यूमिनियम आयन का ऑक्सीकरण अवस्था क्या है? तो यहाँ पे इसका ऑक्सीकरण अवस्था क्या है? तो ये आपका है प्लस थ्री। ओके, एल्यूमिनियम का ऑक्सीकरण अवस्था। बढ़ेंगे गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया कार्बन चक्र का हिस्सा नहीं है? जीवाश्म ईंधन का ज्वलन, वाष्पोत्सर्जन, प्रकाश संश्लेषण, श्वसन। तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान में रखना है, आप श्वसन श्वसन के यानी जब करते हो रेस्पिरेशन तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हो, और प्रकाश संश्लेषण में भी कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है। देन यहाँ पे जैसे ही जीवाश्म ईंधन की बात कर ले हम, तो अगर किसी भी प्रकार का ईंधन या फ्यूल यहाँ पे जलन यानी जलता है तो वहाँ से भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है, लेकिन वाष्पोत्सर्जन में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज नहीं होती है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन आपका है, एक ग्राम पदार्थ के पूर्ण दहन के दौरान निर्मुक्त ऊर्जा की मात्रा इसका खालिस्तान होती है, तो ये कैलोरी मान होती है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से किस ग्रह के चारों ओर वलय नहीं होते हैं? बहुत बढ़िया और शानदार क्वेश्चन, तो आप लोगों को ध्यान में रखना है, मंगल ग्रह के चारों ओर कोई वलय नहीं होते हैं, शनि, अरुण और बृहस्पति के चारों ओर वलय पाए जाते हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन आपका है, देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा सा, ब्लीचिंग पाउडर को खालिस्तान के रूप में दर्शाया जाता है, तो ये फॉर्मूला है आपका C A O C L two. Okay, bleaching powder का। बढ़ेंगे, इसे विरंजक चूर्ण भी कहते हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन आपका है, हम हमें कितने प्रतिबिंब मिलते हैं जब एक वस्तु दो समांतर समतल दर्पणों के बीच रखी जाती है? तो ये आप लोगों को क्वेश्चन करवाया गया था, अनंत संख्या में प्रतिबिंब बनते हैं। लगभग साइंस के काफ़ी क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। उस पदार्थ की पहचान करें जो धातुओं की तरह न तो आघातवर्धनी होता है और न ही नमनीय होता है, लेकिन विद्युत का संचालन करता है, तो ये आपका होगा ग्रेफाइट। ओके, देखिए ये ग्रेफाइट कार्बन का अपरूप है और ये आप लोगों का बता दूं धातु ना होते हुए भी विद्युत का और ऊष्मा का सुचालक है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन है और न्यूमेरिकल क्वेश्चन क्या है, वह माध्यम जहाँ ध्वनि की चाल 340 मीटर पर सेकंड है उसी माध्यम में एक मिनट में ध्वनि कुल कितनी दूरी तय करेगी? तो ये इसका उत्तर हो जाएगा आपका 20.4 किलोमीटर। ओके, देन इसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा आप लोग, बाकी हम लोग अगर जब भी बनाएंगे वीडियो तो इसे सॉल्यूशन जरूर करवाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया नाइट्रेट को नाइट्रेट ऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस में परिवर्तित करती है? तो ये आपकी प्रोसेस विनाइट्रीकरण कहलाती है। ओके, नाइट्रस ऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस में परिवर्तित होने की प्रक्रिया आपकी विनाइट्रीकरण कहलाती है। बढ़ेंगे आपके अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है निम्नलिखित में से क्या पानी में प्रदूषण को इंगित करता है? तो ये आपका है बीओडी। ओके, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, कभी-कभी बीओडी का फुल फॉर्म पूछ लेता है तो आप कमेंट करके जरूर बताएं। अमाउंट ऑफ बीओडी कहा जाता है। ओके, पानी में प्रदूषण को क्या कर, इंगित करता है? बीओडी। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है प्लाज्मिडिक वेक्टर के साथ एंटीबायोटिक प्रतिरोध जीन की लिंकिंग खालिस्तान की खोज के साथ संभव हो जाती है। क्वेश्चन आपका है प्लाज्मिड वेक्टर के साथ एंटीबायोटिक प्रतिरोध जीन की लिंकिंग खालिस्तान खोज के साथ संभव हो जाती है। तो ये आपका है डीएनए लाइगेज। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे संघनन की प्रक्रिया के बाद तरल का वाष्प में रूपांतरण खालिस्तान के रूप में जाना जाता है। ये आपका जाना जाता है आसवन के रूप में। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है टेरिडोफाइटस के पुरुष लिंग का अंग का नाम बताइए। टेरिडोफाइटस के पुरुष लिंग अंग का नाम बताइए। तो ये आपका क्या है? ये आपका है एथरेडिया। ओके, देन गाइस आगे बढ़ते हैं तो आगे आपका है यहाँ पे क्वेश्चन, चलिए देखते हैं। आगे आपका क्वेश्चन है गाइस बेलन के आकार में विद्युत रोधी तांबे के तार को आसपास कई घुमावदार मोड़ों में लपेटे कॉइल को खालिस्तान कहते हैं। तो ये आपका क्या कहलाता है? परिनालिका कहलाता है। देखिए ये कुछ इस प्रकार से रहता है। ओके, ये एक तांबा रहा। ओके, विद्युत रोधी तांबे के तार को आसपास कई घुमावदार मोड़ों में लपेटे कॉइल को क्या कहते हैं आपका? तो ये कहते हैं आपका परिनालिका। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और, अगला क्वेश्चन आपका है निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषण के गैर बिंदु स्रोत का उदाहरण नहीं है?
बिजली संयंत्र, वर्षा जल, खेतों से अपवाह, कृषि। तो आप लोगों को पूछा था क्वेश्चन में कि कौन सा जल प्रदूषण के गैर बिंदु स्रोत का उदाहरण नहीं है, तो ये आपका है बिजली। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है बाहरी कान को खालिस्तान कहते हैं, तो ये आपका कहलाता है पिन्ना। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे एक प्रक्रिया जिसमें उष्मा निर्मुक्त होती है उसे खालिस्तान के रूप में जाना जाता है, तो ये आपका है उष्मा छेपी। ओके, उष्मा निर्मुक्त होना यानी उष्मा छेपी कहलाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है गाइस यहाँ पे उस रासायनिक प्रतिक्रिया की पहचान करें जो प्रकृति में उष्मा छेपी नहीं है, और ये आपकी है बिजली और गरज के दौरान हवा में नाइट्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस के बीच संयोजन प्रतिक्रिया। ओके, देन बढ़ते हैं आगे। आगे आपका क्वेश्चन है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है व्यक्ति को एक नाम देने की प्रणाली को खालिस्तान कहा जाता है, तो ये आपकी क्या कहलाती है, यूनिनोमल नामकरण। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है तत्व थोरियम का परमाणु क्रमांक क्या है, तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। आपका जो थोरियम है, ओके, इसका जो परमाणु क्रमांक है वो कितना है, नब्बे है, आप लोगों को ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे आगे अगले क्वेश्चन की ओर। जैसे हाँ, अगला क्वेश्चन आपका है जो जीव कम से कम समान है उन्हें इसके अंतर्गत समूहबद्ध किया जाता है, तो ये आपका किंगडम के समूहबद्ध किया जाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका एक खाद्य श्रृंखला में खरगोश घास खाता है और बाज खरगोश का परभक्षी है, खरगोश द्वारा संचित ऊर्जा का कितना प्रतिशत बाज द्वारा प्राप्त किया जाता है, तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना है दस प्रतिशत। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। सभी क्वेश्चन को डिटेल में एक बार आप लोगों को पढ़ाया जाएगा, लेकिन अभी आप लोगों को खाली आप लोगों को पूरे शिफ्ट के पेपर यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है कि कौन-कौन से क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था। उल्लू के पास कुछ अन्य पक्षियों की तुलना में बहुत अच्छी रात्रि दृष्टि होती है। उल्लू के पास कुछ अन्य पक्षियों की तुलना में बहुत अच्छी रात्रि दृष्टि होती है, क्योंकि आपने देखा होगा आपका जो उल्लू है वो रात को ओवल्स ओ ओके रात को जागा करते हैं और दिन में सोते हैं। तो ये एक क्योंकि उनके पास जो है रा, रात को रात्रि में दृष्टि अच्छी होती है। ओके, तो उनकी आंखों में शंकुओं की तुलना में रॉड की संख्या अधिक होती है। ओके, इसीलिए ऐसा होता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है परजीवी अपना पोषण खालिस्तान से प्राप्त करते हैं।
तो बता दूं आप लोगों को, परजीवी आपके जो है परिचारक, ओके, होस्ट से अपना पोषण प्राप्त करते हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है निम्नलिखित में से एक कौन सा उपधातु का उदाहरण है? तो डियर स्टूडेंट यहाँ पे जो सिलिकॉन है वो आपका एक उपधातु है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन हाइड्रा पर लागू नहीं होता? तो ये आपका उत्तर हो जाएगा कसाभी संचार। देन नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है उच्च तापमान के मापन के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो ये आपको ध्यान में रखना पायरोमीटर। ओके, पायरोमीटर के द्वारा उच्च तापमान मापा जाता है। जैसे आप लोगों को बता दूं जो आपके पटाखे वगैरह हो गया है उसमें पायरोटेक्निक्स यूज़ की जाती है उच्च टेम्परेचर पे। ओके, देन बढ़ेंगे आगे और आगे आप लोगों का क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी रक्त कोशिकाएं संक्रमण के खिलाफ शरीर की रक्षा करती, तो वो आपकी कौन सी है? तो ये आपकी डब्ल्यू बी सी यानी वाइट ब्लड कार्प्यूज, ये आपके शरीर की रक्षा करती है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे मधुमक्खियों द्वारा निर्मित निम्नलिखित में से किस उत्पाद का उपयोग सौंदर्य प्रसाधन और पॉलिश में किया जाता है? तो ये आपका है मोम। ओके, देन अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका है S R O H two की अम्लीयता है, तो ये आपका है आंसर हो जाएगा दो। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है किस धातु का गलनांक और क्वथनांक अधिकतम होता है? तो आप लोगों को ध्यान में रखना है टंगस्टन, ये जो डब्लू सिंबल दिख रहा है ये टंगस्टन का है और टंगस्टन का जो गलनांक और क्वथनांक है वो आपका सर्वाधिक होता है। देन यहाँ पे बता दूं बल्ब का जो फिलामेंट बनाया जाता है वो टंगस्टन के द्वारा बनाया जाता है। देन आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन की ओर, तो ध्वनि का गुणधर्म वह विशेषता है जो समान तारत्व और उच्चता, उच्चता की एक ध्वनि से दूसरी ध्वनि के मध्य अंतर करने में सक्षम बनाता है। खालिस्तान है तो ये आपका टिम्बर है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे जैव प्रौद्योगिकी निम्नलिखित में से सभी में इसका उपयोग कर पाता है। जैव प्रौद्योगिकी निम्नलिखित में से सभी में इसका उपयोग कर पाता है सिवाय इसके बाह्य क्षेत्र में जीवित प्राणियों की समस्या के अध्ययन में। ओके, देन आगे बढ़ेंगे और आगे आपका है निम्नलिखित में से कौन एक पारिस्थितिकी तंत्र में पदार्थ के पुनर्चक्रण में सहायता प्रदान करता है? तो ये आपका है अपघटक, डीकम्पोजर।
बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन आप लोगों को मिला, चर्चा किए थे, हेली कॉमेट या धूमकेतु की अवधि खालिस्तान होती है, तो जैसा कि बताया था छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है, प्रत्येक छिहत्तर वर्ष के बाद दिखाई देता है। देन आगे बढ़ेंगे, आगे आपका क्वेश्चन है विद्युत धारा को जिस उपकरण की मदद से मापा जाता है वो आपका है एमीटर। ओके, बार बार चर्चा किया गया था। देन बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। पृथ्वी, यदि पृथ्वी की सतह तक पहुंचने में तारे के प्रकाश को आठ मिनट लगता है तो पृथ्वी तारा से कितने दूर है? तो ये आपका हो जाएगा one point four four into ten to the eleven metre. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे पेंटा परमाणविक अणु B five C C P जालक में क्रिस्टलीकृत होते हैं, एक एकक कोष्टिका में कितने परमाणु उपस्थित होंगे? तो ये आपके होंगे बीस। तो गाइस यहाँ पे देखिए ट्वेल्थ के बुक से भी क्वेश्चन उठाए गए थे और इस बार ट्वेल्थ की बुक भी यहाँ पे प्रिपरेशन करवाई जाएगी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है तरंग के तरंगदैर्घ्य आवृत्ति और वेग को जोड़ने वाला संबंध खालिस्तान द्वारा दर्शाया जाता है। तो ये आपका होता है वेग इक्वल टू आवृत्ति इंटू तरंगदैर्घ्य। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है एक विशिष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए वास्तविक और परावर्तित ध्वनि के बीच न्यूनतम समय अंतराल खालिस्तान है। तो ये आपका है जीरो पॉइंट वन सेकेंड का। ओके, देन नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है लोहे की मिश्र धातु स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए प्रयुक्त होने वाली दो धातुओं की पहचान करें। तो स्टेनलेस स्टील जो है वो आपका किसका मिश्रण है? तो एक तो क्रोमियम और दूसरी निकिल का। ओके, बढ़ेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है वह नियम जिसके अनुसार दो बिंदुओं के बीच किसी संचालक से होकर जाने वाली विद्युत धारा दोनों बिंदुओं के विभवांतर के सीधे आनुपातिक होती है। तो ये आपका तो ओम्स लॉ है। ओके, बढ़ेंगे, जैसे कि ओम्स लॉ के अनुसार V is equal to I R होता है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। ओके, V समानुपाती I। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे उस गैस की पहचान करें जो सूर्य और प्रकाश की उपस्थिति में स्टार्च तैयार करने के लिए पौधों को पौधों द्वारा उपयोग की जाती है। स्टार्च मतलब यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट से है और वह कौन सी है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है किस विटामिन की कमी से पेलाग्रा होता है? और ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, विटामिन बी थ्री की कमी से पेलाग्रा होता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है 55 नंबर का, यदि पृथ्वी पर किसी व्यक्ति का द्रव्यमान 60 केजी है तो चंद्रमा पर उस व्यक्ति का द्रव्यमान खालिस्तान होगा। तो बताया था आप लोगों को ओके कि द्रव्यमान कभी भी चेंज नहीं होता है। ओके, अगर आपको पूछ लेता वजन, ओके, आपको बोलता कि यदि पृथ्वी पर किसी व्यक्ति का वजन 60 केजी है तो चंद्रमा पर कितना होगा, तो तब यहाँ पे वन बाई सिक्स हो जाता और तब जाके यहाँ पे 10 हो जाता। लेकिन अभी आप लोगों को क्या बोला है, द्रव्यमान पूछा है। ओके, तो चंद्रमा पर भी द्रव्यमान सेम रहेगा क्योंकि द्रव आपका जो द्रव्यमान है वो बदलता नहीं है, वही रहता है। ओके, तो ये आपका 60 केजी ही उत्तर होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, अपने मांस के लिए विशेष रूप से पाले गए चिकन को खालिस्तान के रूप में जाना जाता है, तो ये आपका है बॉयलर। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे 150 वाट पावर वाली एक भाप स्त्री प्रति सेकंड में खपत होने वाली ऊर्जा है, तो ये आपकी कितनी होगी, 150 जूल। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे, कौन से बहु यातायात से वितरित खनिज हमारे मूल उद्योग की नींव बनाते हैं? तो आयरन अयस्क। ओके, आयरन अयस्क बहु यातायात से वितरित खनिज हमारे मूल उद्योग की नींव बनाते हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका जल विद्युत पावर स्टेशन में ऊर्जा परिवर्तन है, ये आपकी यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। ओके डियर स्टूडेंट, क्योंकि एक्चुअली में क्या किया जाता है, देखिए हाइड्रो पावर इलेक्ट्रिक में जो किया जाता है जल विद्युत पावर स्टेशन में, वो आपको बता दूं, सबसे पहले तो यहाँ पे बहुत एक बांध बनाएंगे, वहाँ पे जल इकट्ठा करेंगे और यहाँ पे एक आपका टरबाइन लगा होता है और जल को ऊंचाई से टरबाइन पर गिराया जाता है। और यानी इस प्रकार यहाँ पे कहना चाहिए तो इस टरबाइन पर मैकेनिकल फोर्स लगाया जाता है, मैकेनिकल ऊर्जा लगाई जाती है। देन ये टरबाइन घूमकर आपका ओके जो आपकी मैकेनिकल ऊर्जा है उसको ऊर्जा को इलेक्ट्रिकल ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। बढ़ेंगे आगे और आगे आपका जो क्वेश्चन है वो है, जब धातु तनु हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ प्रतिक्रिया करता है तो कौन सी गैस विकसित करता है? तो ये आपको ध्यान में रखना है, हाइड्रोजन। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, एक खाद्य श्रृंखला में प्रदूषक प्रवेश की प्रक्रिया को खालिस्तान के रूप में जाना जाता है, तो ये आपकी प्रोसेस है जैव संचयन। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, किण्वन निम्नलिखित सभी के उत्पादन के लिए नियोजित प्रक्रिया है सिवाय इसके दही के। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे एडवर्ड जेनर के द्वारा विकसित पहला टीका क्या था? तो ये आपका चेचक का टीका था, बताया गया था आपको। देन बढ़ेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ग्लूकोज का आनुभाविक सूत्र क्या है? तो ये आपका है C H two O. Okay, then अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे निर्मोचन या माउल्टिंग एक प्रक्रिया है जो निम्नलिखित में से किस फाइला से संबंधित है? तो ये आपका आर्थ्रोपोडा से संबंधित है, जो कि सबसे बड़ा संघ है या फाइलम है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन सी पोषण प्रक्रिया में एक चरण नहीं है? पाचन, अंतक्षेपण, स्वांगीकरण, अवशोषण। तो निम्नलिखित में से कौन सी पोषण की प्रक्रिया में एक चरण नहीं है? पाचन, अंतक्षेपण, स्वांगीकरण, अवशोषण। तो डियर स्टूडेंट, यहाँ पे देखिए अलग से आप लोगों को नंबर दिया जाएगा इस क्वेश्चन पे। डबल सिक्स वाले जो क्वेश्चन है उसमें आप लोगों को अलग से नंबर दिया जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन ही गलत था। देखिए यहाँ पे चारों ऑप्शन आपके सही हो जाते। ये जो प्रोसेस है ये आप लोगों की पूरी होती है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्योंकि जो आपकी पाचन की प्रक्रिया है वो पांच भागों में होती है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए सही कथन आप लोगों को चुनना था। ओके, क्वेश्चन आप देखिए, आप सही कथन चुने। पानी का क्वथनांक एथेनॉल की तुलना में अधिक होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड एथेनॉल में अनुपस्थित है। तो यहाँ पे आपका होगा पहला सत्य है और दूसरा असत्य है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन है, जब ऊर्जा का एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होता है तो कुल ऊर्जा स्थिर रहती है। ओके, देन बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है गाइस यहाँ पे, चलिए निम्नलिखित में से कौन सी इकाई ऊर्जा की नहीं है? ओके, निम्नलिखित में से कौन सी इकाई ऊर्जा की नहीं है? तो यहाँ पे आप लोगों को बता दूं, जूल आपकी ऊर्जा की जो है एसआई यूनिट है और वोल्ट एम्पियर सेकेंड और केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ओके, पे माइनस की घात, ये भी ऊर्जा की इकाई है। आपकी जो वोल्ट एम्पियर है ये आपकी ऊर्जा की यूनिट नहीं है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। उस प्रक्रिया का उल्लेख करें जिसके द्वारा प्रकृति में ऑक्सीजन पुनः पुनः पूर्ति की जाती है। तो ये आपका है प्रकाश संश्लेषण। ओके, अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, दरवाजे का खुलना एक खालिस्तान का उदाहरण है। तो ये आपका है संपर्क बल। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, पैरों का कौन सा युग्म एक टिड्डे को उछालने में मदद करता है? ओके, तो ये आपका है तीसरा, थर्ड। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, सॉल्टिंग खालिस्तान को संरक्षित करने का एक सामान्य तरीका है। तो ये आपका है मछली। ओके, सॉल्टिंग मछली को संरक्षित करने का एक सामान्य तरीका है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, जब एक रंगहीन तरल एक्स को पाउडरीकृत समुद्री सेल के साथ मिलाया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकली है जो चूना पानी को दूधिया रंग में परिवर्तित कर देती है, को पहचानिए। तो ये आपका होगा तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका, यदि खाद्य श्रृंखला में उत्पादक स्तर पर उपलब्ध ऊर्जा 1500 जूल है तो तृतीय उपभोक्ता को कितनी ऊर्जा उपलब्धता मिलती है? तो एक दशमलव पाँच जूल। तो इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिले और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन थे। इन क्वेश्चन को डिटेल वाइज करवाया भी जाएगा आप लोगों को। ओके, देन आप लोग भी इन क्वेश्चन का अध्ययन करने की कोशिश करें और इन्हें डिटेल में देखने की कोशिश करें। यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पित्त बाइल निम्नलिखित कोशिकाओं में से किसके द्वारा स्रावित होता है? तो ये आपका बता दूं, जो आपका पित्त है वो आपका कहाँ से स्रावित होता है? तो ये आपका यकृत में बनता है। ओके, और वहाँ से स्रावित होता है और आपके पित्ताशय में जमा होता है। तो बता दूं अब यहाँ पे आपको कि जो आपका यकृत है वो आपके हेपेटाइटिस, ओके, हेपेटा, हेपे, हेपेटोसाइटस सेल से बन, मिलकर बना होता है। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा हेपेटोसाइटस। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका निम्नलिखित में से कौन सा कैल्शियम कार्बोनेट का एक रूप है? तो यहाँ पे बता दूं चूना पत्थर, के, आ, केवल चाक या केवल मार्बल। तो बता दूं यहाँ पे ये उपरोक्त तीनों जो है वो चूना पत्थर के उदाहरण है और चूना पत्थर का सूत्र कैल्शियम कार्बोनेट होता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, ठोस से गैस में रूपांतरण को किस रूप में जाना जाता है? तो बताया था आप लोगों को, ठोस से सीधे गैस में रूपांतरण आपका ऊर्ध्वपातन होता है और ये सब्लिमेशन का उदाहरण यानी आपका जैसे कपूर का जलना, ओके ओके आयोडीन, ये सब उदाहरण आपके नेप्थलीन हो गया, ऊर्ध्वपातन के उदाहरण है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे बल की सीजीएस इकाई क्या है? तो जैसे कि बताया था बल की जो एसआई यूनिट होती है वो आपकी न्यूटन होती है और आपको क्वेश्चन में पूछा है सीजीएस यूनिट, तो सीजीएस यूनिट आप लोगों को बताया गया था डायन होती है, ओके डाइन होती है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है तरल दाब की मात्रा खालिस्तान है, तो इसकी गहराई से व्युत्क्रमानुपाती। अगला क्वेश्चन आपका है लाइकेन इनसे मिलकर बने होते, तो ये भी आप लोगों को बताया गया था कवक और शैवाल से मिलकर बने होते आपके लाइकेन। और लाइकेन एक इंडिकेटर के रूप में यानी इंडिकेटर के रूप में प्रदूषण इंडिकेटर के रूप में प्रयोग किया जाता है। जहां पे प्रदूषण पाया जाता है, वायु प्रदूषण पाया जाता है, वहां पे लाइकेन पौधे नहीं पाए जाते। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित में से कौन सा एक अल्प विकसित अंग नहीं है? तो ये आपका है गाल ब्लैडर। देखिए अकल दाढ़, वर्मी फॉर्म्स यानी अपेंडिक्स और पिन्ना, ये आपके कैसे है, एक अवशेषी अंग है। ओके, वेस्टिजियल ऑर्गन है जो कि कोई आ, काम के नहीं होते हैं, रहने से भी कोई फर्क नहीं पड़ता और ना भी रहे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आपका पित्ताशय यहाँ पे आपका जो है अल्प विकसित अंग नहीं है, ये आपका काम का अंग है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, एक मशीन एक ऐसी चीज है जो एक बल को परिवर्तित करती है और खालिस्तान बनाती, तो काम को आसान बनाती मशीन, ये आप सभी लोग जानते हो। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। एक लैंप 25 सेकेंड में विद्युत ऊर्जा 5000 जूल का उपभोग करता है, इसकी शक्ति क्या होगी? तो डियर स्टूडेंट इसकी आपकी होगी 200 वाट। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए अगला क्वेश्चन आपका है, बढ़ते कपास के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी का प्रकार है। तो आपको पता है कि कपास आपका काली मिट्टी में उत्पादित किया जाता है और सर्वाधिक कपास आपके महाराष्ट्र राज्य में उत्पादित किया जाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किस जीवित जीव द्वारा औद्योगिक मेलेनिना, मेलेनिनता का प्रदर्शन करके किया गया था? तो ये आपका है पतंगा। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, समान तापमान पर गैस पर इसके क्वथनांक द्रव पर द्रव के एक केजी के रूपांतरण हेतु आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को खालिस्तान कहा जाता है। तो ये आपकी कहलाती है वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं गाइस यहाँ पे। तो अगला क्वेश्चन आपका है, डाल्टन के परमाणु नियम का अभ्युपगम जो निश्चित अनुपात के नियम की व्याख्या करता है, तो वो क्या है? परमाणु यौगिक बनाने के लिए छोटी पूर्ण संख्याओं के अनुपात में संयोजित होते हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, दिए गए विकल्पों में से गैर विद्युत अपघट्य की पहचान करें। हाइड्रोक्लोरिक नमक विलयन, सोडियम हाइड्रोक्साइड, चीनी का विलयन। तो ये आपका होगा चीनी का विलयन। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, निम्नलिखित स्पीसीज में से किसमें अधिकतम ऊष्मा निहित होती है? तो ये आपका सही उत्तर हो जाएगा आपका तीन सौ अंठानवे के ओके पर एक जी एच टू जीरो। अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से क्या एक दिष्ट मात्रा नहीं है, यानी वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, तो आप यानी यहाँ पे सदिश राशि नहीं है, तो आप लोगों को बता दूं इसका सही उत्तर आपका समय हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन का और अगले क्वेश्चन का अगला क्वेश्चन आपका है, खालिस्तान बंधता लिंकेज ओके प्रोटीन में मौजूद है, तो ये आपका क्या हो जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा पेप्टाइड। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, प्रेरित विद्युत धारा उस समय सबसे अधिक पाई जाती है जब कॉयल की गति की दिशा चुंबकीय क्षेत्र के खाली स्थान पर होती है, 90 डिग्री यानी लंबवत पर होती है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, उस जीव की पहचान करें जो वायुजीवी श्वास लेते लेता है।
झाकून द्या
तो ये कौन सा है? ये आपका है पुरुष। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पे,
झाकून द्या झाकून द्या त्यांना पहिले.
चलिए अगला क्वेश्चन आपका है, डी दूरी के साथ भिन्न सूर्य और पृथ्वी के बीच का गुरुत्वाकर्षण बल जी खालिस्तान है। तो ये आप लोगों का फॉर्मूला आप लोगों के याद में रखना है, जी समानुपाती वन बाई डी स्क्वायर। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और अगला क्वेश्चन आपका है, अपकेंद्रण खालिस्तान को अलग करने की तकनीक है। तो कोलाइडो को अलग करने की तकनीक है आपका अपकेंद्रण। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, एक कोशिका से व्युत्पन्न ऊर्जा का उपयोग करते हुए एक जीवित कोशिका झिल्ली के माध्यम से निम्न में से उच्च सांद्रता की ओर एक पदार्थ की गति को खालिस्तान के रूप में जाना जाता है। तो ये आपका है एक्टिव ट्रांसपोर्ट। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे गाइस है, डीएनए को अवक्षेपित करने के लिए किस रसायन का उपयोग किया जाता है? तो शीतित एथेनॉल का उपयोग किया जाता है डीएनए को अवक्षेपित करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, ओजोन परत सूर्य से निकलने वाले खालिस्तान से पृथ्वी को बचाती है। तो ये आपके अल्ट्रावायलेट जो किरणें हैं, अवरक्त, ओके, पराबैंगनी विकिरण, उससे ओजोन परत हमारी रक्षा करती है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, विज्ञान की वह शाखा जो मानव जनसंख्या के अध्ययन से संबंधित है। तो ये आपकी है डेमोग्राफी, जिसके द्वारा जनसंख्या का अध्ययन किया जाता है। तो डियर स्टूडेंट, यह था आप लोगों का 15 फरवरी का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर। हम लोग सेकंड पेपर भी लेके आप लोगों के साथ मिलेंगे। अगर अभी तक साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि यहाँ पे एनएम के लिए सभी सुविधाएं उपलब्ध है और यहाँ पे टॉपिक वाइज प्रिपरेशन भी आप लोगों को करवाया जाता है। Thank you guys.